आजकल का मुसलमान ईमान के लिए परेशान है या जान के लिए परेशान है? जान के लिए परेशान है। आजकल का मुसलमान रोटी और बूटी के लिए परेशान है या ईमान को बचाने के लिए परेशान है? आज तक आप एक मजलिस बता दीजिए जिस मजलिस में लोग ये कहकर रोते हों कि देखिए आज हम लोगों का ईमान कमज़ोर है, बुराइयां हर तरफ हो रही है, लेकिन क्या चीज़ के लिए परेशान है? रोटी के लिए, बूटी के लिए, दुकान के लिए, मकान के लिए परेशान है ना। सवाल पर सवाल, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में रोटी और बूटी ज़्यादा थी या आज रोटी और बूटी ज़्यादा है? तो कैसे परेशान है भाई? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में तीन वक्त खाने को लोगों को मिलता था क्या? तो वो परेशान है कि हम परेशान हैं? वो परेशान थे कि हम परेशान हैं? उनका छत का मकान था, उनके रूम में एसी थी, उनकी मस्जिद पक्की थी, कालीन बिछे हुए थे, बोल ही नहीं रहे। तो वो परेशान थे कि हम परेशान हैं? हम नाशुक्रे हैं, परेशान नहीं हैं। आजकल का मुसलमान सबसे बड़ा नाशुक्रा है और परेशान नहीं है। और कुछ ऐसी तकरीरें हो रही है कि और इनको घटाया जा रहा है। जी नहीं, पूरी दुनिया में हम जहां भी हैं अभी अल्लाह के महबूब हैं। ये खुल के सुन लीजिए। क्यों? क्यों? नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी बीवी और अपने बेटे के लिए अल्लाह से इस्लाम मांगा, अल्लाह ने दिया? नहीं दिया। लूत अलैहिस्सलाम ने अपनी बीवी के लिए इस्लाम अल्लाह से मांगा, अल्लाह ने दिया? नहीं दिया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने अब्बा आज़र के लिए इस्लाम मांगा, अल्लाह ने दिया? नहीं दिया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा अबू तालिब के लिए इस्लाम मांगा, अल्लाह ने दिया? नहीं दिया। आप जितने लोग बैठे हुए हैं, हमने और आपने कितनी मर्तबा अल्लाह से इस्लाम मांगा है? एक मर्तबा भी नहीं, एक मर्तबा भी नहीं। जिस रब से इस्लाम नहीं मांगा, ईमान नहीं मांगा, उस रब ने हमको मुसलमान बना दिया, ईमान वाला बना दिया। यह रब का कितना बड़ा एहसान है, इसलिए हम और आप बड़े नाशुक्रे हैं। जिसने मांगा उनको नहीं दिया और जिसने नहीं मांगा उनको दे दिया। इन अल्लाह लज़ू फ़ज़लिन अलन नास वलाकिन्ना अक्सरन नास ला यशकुरून। सूरह मोमिन सूरा नंबर चालीस, आयत नंबर इकसठ। अल्लाह का लोगों पर बड़ा फजल है, बड़ा एहसान है, लेकिन अक्सर लोग नाशुक्रे हैं। और एक बात और याद रखिएगा, हम और आप पूरी दुनिया में जलील ख़ार बिल्कुल नहीं है। अगर कोई ऐसी तकरीर करता है, बिल्कुल गलत कर रहा है। अरे मुसलमानों के साठ मुल्क हैं भाई, है कि नहीं है? पूरी दुनिया में सबसे मालदार मुल्क मुसलमानों का मुल्क है, वो कुवैत है। पांचवें नंबर पर कतर है। तो कैसे पैसा नहीं है? नहीं नहीं, बताइए ना, बताइए बताइए। इसलिए मैं ऐसी तकरीर को मानता ही नहीं हूं जिसमें यह कहा जाए कमजोर है। नहीं, आजमाइश के दौर से गुजर रहे हैं। आजमाइश का दौर हो सकता है और एक तरीके का दौर नहीं रहता, आजमाए जाते हैं और अल्लाह की आजमाइश चलती रहती है। इसलिए अभी के दौर में और क़यामत की सुबह तक सबसे बड़ा इनाम वो इस्लाम है और ईमान है, सबसे बड़ा इनाम। इसलिए अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए। क्या अल्लाह ताला क्रिश्चियन लोगों से खुश है? हाँ? खुश है? आज पूरी दुनिया में उनकी तादाद ज्यादा है, दौलत उनके पास ज्यादा है, तो अल्लाह खुश है? कारून से अल्लाह खुश था, अल्लाह ने कारून को सबसे बड़ी दौलत दी थी, खुश था। फिरौन को अल्लाह ने हुकूमत दी थी, अल्लाह खुश था। तो हम और आप अल्लाह से नाराज क्यों हैं, मेरा सवाल है। तो आप बताइए, बिल्कुल कायम रहिएगा कि Aaj Musalmaan Pareshaan हैं या हम नाशुक्रे हैं, पहले इसी को लेकर हल करना पड़ेगा। परेशान बिल्कुल नहीं है। तीन वक्त की रोजी रोटी खा रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, चार वक्त भी हो जाता, पांच वक्त भी हो जाता अल्हम्दुलिल्लाह। अभी हिंदुस्तान के अंदर सर्वे है कि कोरोना में सबसे टेंशन फ्री मुसलमान ही है। हाँ हाँ, इसलिए डॉक्टरों ने कहा कि कोरोना में ज्यादा हिम्मत से अगर किसी ने काम लिया तो इन मुसलमानों ने लिया, अल्हम्दुलिल्लाह। और हिंदुस्तान के अंदर वो जो बीमारी है, धर धर वाली बीमारी, अब उसका नाम नहीं लूंगा, धर धर वाली बीमारी जानते हैं ना, सबसे कम मुसलमानों में है। क्यों? अल्लाह पर भरोसा है इनको। तो कैसे हम और आप परेशान हैं? परेशानी का माना मैं तो नहीं समझा आज तक। भाई अल्लाह ने आपको सात सौ साल तक यहां भारत में हुकूमत दी थी, तो क्या आप ही की हुकूमत रहेगी, दूसरे को अल्लाह नहीं देंगे? अल्लाह ने खुद कहा इन्नल अर्ज़ लिल्लाह यूरिसुहा मन यशाउ मिन इबादी वल आक़िबतु लिल मुत्तकीन।
सूरा अराफ सूरा नंबर सात, आयत नंबर 128 ज़मीन अल्लाह की है, अल्लाह जिसको चाहते हैं ज़मीन दे देते हैं, लेकिन अंजाम और बेहतरीन अंजाम जो है वो ईमान वालों के लिए। तो हम मुसलमान दुनिया के लिए हैं या आखिरत के लिए हैं? आखिरत। तो परेशान है। आखिरत के लिए कौन परेशान है बोले? तो मौलवी साहब, मैं परेशान हूं आखिरत के लिए। आखिरत के लिए जो लोग परेशान थे उनकी जिंदगी सुन लीजिए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे हैं? सही मुस्लिम किताब तलाक हदीस नंबर 1479। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा अपनी बीवियों को कहा कि एक महीने के लिए अलग थलग हो जाओ, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपनी बीवियों से एक महीने के लिए अलग थलग हो गए और एक घर में बंद हो गए। तो उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु आए मिलने के लिए, तो अपनी बेटी से कहा हफ्सा से कि देख सुन ले, मेरी वजह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुझे रोके हुए हैं, वरना कब तलाक दे देते। अब यहां रुकिए, जब बेटी में और दामाद में झगड़ा हो तो झगड़ा छुड़ाने के लिए साला जाएगा या आदमी को खुद जाना चाहिए? कौन जाए? जिसकी बेटी है वो जाए, जिसकी बहन है वो ना जाए। क्योंकि ये अब जुमला बोलने जा रहा हूं तो आपको लगेगा गाली दे रहा हूं, मैं गाली नहीं दे रहा हूं, क्योंकि ये साले लोग ऐसे होते हैं ना कि घर को उजाड़ देते हैं। यानी एक साला उसकी जमा साले, वो गाली नहीं दिया मैं, वो जाके उजाड़ते। क्यों? तान के बात करते सीधा, मेरी बहन को कुछ बोलने का नहीं, चल उठ चल। नहीं, कभी भी आप खुद जाइए और दामाद और बेटी का झगड़ा खुद छुड़ाइए, इसी हदीस से मिला है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचे उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, मुस्लिम शरीफ की लंबी हदीस सुना रहा हूं। अपनी बेटी को पहले समझाया, हम और आप अपनी बेटी को समझाएंगे? मेरी बेटी दूध की धुली हुई है, मेरी बेटी गलती कर ही नहीं सकती, मेरा दामाद ही खराब है या उसके घर के लोग खराब है। एक फोन आया, हेलो पापा बहुत परेशानी है, सीधा बेटी को लेकर आ जाते। सही है कि गलत है? आप घर तोड़ रहे हैं या जोड़ रहे हैं? तोड़ रहे हैं, आप तोड़ रहे हैं घर को। आप जाके पूछ लीजिए, जाके पूछ लीजिए, हम और आप परेशान क्यों हैं? औलाद को लेकर परेशान है, बीवी को लेकर परेशान है, नौकरी को लेकर परेशान है। इसकी बात कीजिए ना, दीन के लिए कौन परेशान है? सीधा बात कीजिए, सीधा। औलाद को लेकर परेशान है, बच्चा पैदा हुआ सीधा कब नौकरी मिलेगी, बेटी पैदा हुई शादी कैसे करेंगे, बीवी को लेकर परेशान है, सीधी बात कीजिए। इस्लाम के लिए कोई नहीं परेशान है। घर के अंदर अगर बीवी नमाज ना पढ़े परेशान है? नहीं। कुरान ना पढ़े बेटी परेशान है? नहीं। क्यों परेशान है? चाय लेके नहीं दिया, खाना बना के नहीं दी, बदन हाथ नहीं किया। नमाज के लिए, कुरान के लिए कौन परेशान है बताइए ना आप भाई? परेशान है।